तो फाइनली भारत में कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू हो चुका है, उसी से संबंधित है हमारा आज का एडिटोरियल, Injecting confidence. देखो, एक तो इंजेक्ट का मतलब हम सीधा-सीधा जानते हैं कि भाई इंजेक्शन के माध्यम से दवा को शरीर में प्रवेश कराना। दूसरा इंजेक्ट का मतलब होता है किसी भी नई चीज़ को इंट्रोड्यूस कराना, किसी भी चीज़ में नई एनर्जी डालना। तो ये जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम शुरू हुआ है, इसके माध्यम से हम क्या कर रहे हैं, Injecting confidence, लोगों में एक तरीके से विश्वास जगाने की कोशिश कर रहे हैं, Injecting confidence. तो दो मतलब हैं इसके, एक तरीके से प्रतीकात्मक रूप में ये जो टाइटल है ना वो दिया गया है। Injecting confidence का मतलब है कि भाई लोगों में विश्वास आ सके कि ये जो हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू हुआ है ना, उस वैक्सीनेशन प्रोग्राम में कोरोना वायरस के टीके लगाए जा रहे हैं, कोरोना वायरस के लिए जो दवा है हमारे पास उसे इंजेक्ट किया जा रहा है ताकि लोगों में जो है विश्वास बढ़ सके। इंडिया मस्ट इंश्योर, भारत को इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए, इंश्योर यानी सुनिश्चित करना। अप्राइजल, ये अप्राइजल के साथ में ऑफ प्रीपोजिशन आता है, ध्यान रखना है ना। अप्राइजल का मतलब होता है मूल्यांकन, ठीक तरह से किसी चीज को जज करना। ऑफ द प्रोवेस, प्रोवेस का मतलब होता है स्पेशल एबिलिटी, किसी भी चीज में कोई, किसी भी चीज से संबंधित कोई स्पेशल एबिलिटी होती है ना, उसको हम बोलते हैं prowess. Of the vaccines is, अब ये इज आया है अप्राइजल के लिए, इज डिसेमिनेटेड वाइडली। डिसेमिनेट का मतलब होता है किसी भी चीज को, किसी भी चीज का प्रसार करना, किसी भी चीज को और ज़्यादा फैलाना। वाइडली यानी विस्तृत रूप से। तो इसका मतलब हुआ कि भाई भारत को क्या करना चाहिए, भारत को इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए कि ये जो वैक्सीन है, कोरोना वायरस की ये जो वैक्सीन है, इसकी जो स्पेशल एबिलिटी है कि भाई ये कितनी योग्य है, कितनी प्रभावी है ये, उसका मूल्यांकन ठीक तरह से सुनिश्चित करना चाहिए और इस बात को ठीक तरह से प्रसार करना चाहिए, वाइडली यानी विस्तृत रूप से, कि भाई ये दवा कितनी प्रभावी है और कितनी इस दवा में दम है, इस बात को विस्तृत रूप से जो है प्रसारित किया जाना चाहिए। डिसेमिनेट यानी प्रसारित करना, फैलाना। आगे देखते हैं कि India began the largest vaccination drive. Drive का मतलब है एफर्ट, प्रयास, कि भाई भारत ने सबसे बड़े वैक्सीनेशन प्रोग्राम की, सबसे बड़े वैक्सीनेशन अपना जो प्रयास है भारत का, उसकी शुरुआत की इन इट्स हिस्ट्री। मतलब भारत ने अपने पूरे इतिहास में, पूरे भारत का इतिहास देखें ना, तो ये सबसे बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम है भारत का। विद ओवर, और ये जो शुरुआत है किस तरह से हुई, with over 2 lakh people vaccinated, कि 2 लाख से भी ज़्यादा लोग जो है उनको क्या किया गया, टीका लगाया गया कोरोना वायरस का, across the country. Across the country मतलब पूरे भारत में, है ना, भारतवर्ष।
In 3350 sessions on the first day. तो ये रहा पहला दिन कोरोना वायरस टीकाकरण का पहला दिन। क्या रहा कि भाई 3350 सत्र आयोजित किए गए और इन सत्रों में 2 लाख से भी ज़्यादा लोगों को जो है कोरोना वायरस का टीका लगाया गया। और ये जो कोरोना वायरस वैक्सीनेशन की शुरुआत भारत ने की है, ये इतिहास में भारत के लिए हम कह सकते हैं कि भाई ये सबसे बड़ी वैक्सीनेशन ड्राइव है। Covishield manufactured at the Serum Institute of India was available in all states. Covishield जिसका कि निर्माण कहाँ किया गया है, मैन्युफैक्चर्ड एट कहाँ निर्मित की गई है ये, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। तो कोविशील्ड जो कि निर्मित की गई है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में, was available in all states. तो ये कोविशील्ड जो वैक्सीन है ये सभी राज्यों में अवेलेबल थी। वेर जबकि only 12 states had vaccination sites where, जबकि सिर्फ 12 राज्य ऐसे थे जहां पर कि साइट्स का मतलब है स्थल, कि भाई कुल 12 राज्य ऐसे थे had vaccination sites where Bharat Biotech's Covaxin was administered. कि भाई मात्र कि आप ये कह सकते हो कि सभी राज्यों में कोविशील्ड तो अवेलेबल थी, लेकिन सिर्फ 12 राज्य ऐसे थे, है ना, 12 राज्यों में कुछ जगह ऐसी थी हमारे पास जहां पर कि भारत बायोटेक के द्वारा निर्मित की गई कोवैक्सीन जो है उसको एडमिनिस्टर किया गया। यहाँ पे एडमिनिस्टर करने का मतलब है डिस्ट्रीब्यूट करना, कि भाई इसका जो है इसको प्रयोग में ला, इसको प्रयोग में लाया गया ना। तो एडमिनिस्टर का मतलब है डिस्पेंस करना, किसी चीज़ को अप्लाई करना, कि भाई इस औषधि को वितरित किया गया। In the first tranche of vaccines, tranche का मतलब है भाग, हिस्सा। In the first tranche of vaccines there are 11 million doses of Covishield. कि भाई ये जो वैक्सीन है इसके पहले भाग की अगर हम बात करें तो there are 11 million doses of Covishield. तो हमारे पास कोविशील्ड की 11 मिलियन डोजेस हैं and 5.5 मिलियन ऑफ कोवैक्सीन, और कोवैक्सीन की डोज है हमारे पास 5.5 मिलियन, एक मिलियन में होते हैं 10 लाख। दैट विल बी एडमिनिस्टर्ड, और ये जो डोज है मतलब पहला जो हिस्सा होगा in first tranche of vaccine, कि भाई जो पहला भाग होगा ना हमारा, उसमें क्या किया जाएगा, 11 मिलियन डोज है हमारे पास कोविशील्ड की और 5.5 मिलियन डोज है हमारे पास कोवैक्सीन की। तो इस पहले भाग में क्या किया जाएगा, दैट विल बी एडमिनिस्टर्ड, इनको वितरित किया जाएगा यानी कि प्रदान किया जाएगा टू हेल्थ केयर वर्कर्स, कि भाई स्वास्थ्य से जुड़े हुए जो लोग हैं उन्हें, सैनिटेशन वर्कर्स सफाई कर्मचारी, and municipal workers in the coming days. In the coming days का मतलब है आने वाले दिनों में जो नगर पालिका से संबंधित कर्मचारी हैं, सफाई कर्मचारी हैं, स्वास्थ्य से जुड़े हुए जो लोग हैं, इन्हें पहले दी जाएगी कोरोना वायरस की वैक्सीन।
The first day of the vaccine programme, कि भाई ये जो वैक्सीन प्रोग्राम स्टार्ट हुई इसका जो पहला दिन था जिसका कि उद्घाटन किया गया, इनॉग्रेट का मतलब है एक तरीके से उद्घाटन करना, शुरुआत करना, by prime minister Narendra Modi, कि भाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका जो है उद्घाटन किया गया पहले दिन कोरोना वायरस वैक्सीन का। इंक्लूडेड, अब ये जो उद्घाटन किया गया इसमें शामिल था क्या, सेरेमोनियल। सेरेमोनियल का मतलब होता है उत्सव से भरा हुआ, है ना, उत्सवपूर्ण। सेरेमोनियल इनोक्यूलेशन, देखो इनोक्यूलेट का मतलब होता है टीका लगाना, इनोक्यूलेट का मतलब होता है टीका लगाना, है ना, इसी से बना inoculation. Ceremonial inoculations across the country, कि भाई यह जो शुरुआत की गई ना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा इस वैक्सीन प्रोग्राम की, तो इसमें पूरे उत्सवपूर्ण तरीके से क्या किया गया, पूरे भारत भर में जो है टीका लगाया गया है ना, इनोकुलेशन किया गया। इट इज सिग्निफिकेंट, यह महत्वपूर्ण है, that India has not lagged behind any other country. It is significant, यह बात काफ़ी महत्वपूर्ण है, that India has not lagged behind, कि भारत पीछे नहीं छूटा है। लेग बिहाइंड, लेग मतलब छूट, पीछे, लेग बिहाइंड का मतलब है पीछे छूट जाना। Any other country in ensuring that, in ensuring that का मतलब है ये सुनिश्चित करने में, कि यह बात काफ़ी महत्वपूर्ण है कि भारत यह सुनिश्चित करने में पीछे नहीं रहा है, पीछे नहीं छूटा है। क्या क्या सुनिश्चित करने में भारत पीछे नहीं रहा है कि फ्रंट लाइन पर्सनल जो है, पर्सनल का मतलब है कर्मचारी, फ्रंट लाइन, फ्रंट लाइन का मतलब है जो आगे की पंक्ति में खड़े हैं, जो कि यहाँ पे आगे की पंक्ति में खड़े होने से मतलब है फ्रंट लाइन पर्सनल से मतलब है यहाँ पे कि जो मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, और आप कह सकते हो हमारे सैनिटेशन वर्कर्स हैं या फिर म्यूनिसिपल वर्कर्स हैं। तो ये कौन है? ये वे लोग हैं जो कि कोरोना वायरस से हमारी जो लड़ाई चल रही है उसमें इन लोगों की अहम भूमिका है। ये हैं front line workers. Stand to get vaccinated, देखो स्टैंड का मतलब क्या होता है कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, आप कहाँ खड़े हो। तो भारत ने इस बात को सुनिश्चित किया है कि जो भी हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको वैक्सीन, उनका जो है टीकाकरण किया जाए, टू गेट वैक्सीनेटेड, कि भाई इनको टीका लगे। भारत इस बात में पीछे नहीं रहा है कि जो भी इसके फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले जो योद्धा हैं, उनको सबसे पहले कोरोना वायरस का ट्रीटमेंट मिले। It is only a year, सिर्फ एक साल हुआ है। कब से? Since. It is only a year, कि सिर्फ एक साल हुआ है, कब से? Since the first reports of the novel corona virus pandemic. Since the first reports of the novel, novel का मतलब होता है न्यू, कि भाई ये जो कोरोना वायरस है ना सबके लिए न्यू है, तो इसको नोवल मतलब new. Novel corona virus pandemic का मतलब होता है वैश्विक महामारी। अप्रोच, कोई भी चीज़ अप्रोच करती है यानी कि आपके पास पहुंचती है। अप्रोचिंग इंडिया सरफेस, सरफेस का मतलब होता है सतह पे आना, यानी कि आपके सामने आना।
कि सिर्फ एक साल हुआ है कब से कि ये जो नोवल कोरोना वायरस महामारी है, है ना, भारत की ओर बढ़ती हुई हमारे सामने आई ये बीमारी, एंड तो एक साल ही हुआ है इसे, and that just 12 subsequent months of uncertainty, और ये जब से हमारे सामने आई, यानी कि पिछले साल की जनवरी फरवरी की बात है, तब से लेके अब तक सब्सिक्वेंट, सब्सिक्वेंट का मतलब है फॉलोइंग, आने वाले, मंथ्स ऑफ अनसर्टेनिटी, कि तब से लेके अब तक ये 12 मही-, महीने जो रहे हैं ये अनिश्चितता के रहे हैं, ट्रेजेडी, आपदा के रहे हैं, एंड अपहीवल, अपहीवल का मतलब होता है उथल पुथल, हैव रिजल्टेड इन प्रॉमिसिंग, और ये 12 महीने जो है उथल पुथल के रहे हैं, हैव रिजल्टेड इन प्रॉमिसिंग, लेकिन एक साल हुआ है, 12 महीने हमने जो है उथल पुथल में गुजारे हैं, ट्रेजेडी में गुजारे हैं, अनिश्चितता में गुजारे हैं, लेकिन और इन 12 महीनों के दौरान हमें क्या देखने को मिला, इन 12 महीनों का परिणाम ये हुआ, रिजल्टेड इन प्रॉमिसिंग। अभी शब्द को देखना, प्रॉमिसिंग, इस प्रॉमिसिंग का मतलब होता है कोई भी ऐसी बात जो कि भविष्य में सफलता के चिन्ह दिखाए। प्रॉमिसिंग का मतलब है जिससे आपको उम्मीद बंधे कि हाँ भाई भविष्य में ये चीज़ सफल हो सकती है। रिजल्टेड इन प्रॉमिसिंग वैक्सीन, तो अब हमारे पास ऐसी वैक्सीन है जो कि भविष्य में सफल होने का संकेत देती है। हमारे पास ऐसी वैक्सीन है जिसमें इस बात की संभावना है, पोटेंशियल का मतलब है संभावना, with the potential to save many lives, कि भाई लगता है कि ये वैक्सीन कई जानों को बचा सकती है। एंड स्पार्क होप, स्पार्क का मतलब है प्रज्वलित करना, कोई एक चमक दिखाई देती है हमें, है ना, एक उम्मीद दिखाई देती है। एंड ऑप्टिमिज्म, ऑप्टिमिज्म का मतलब भी होता है आशावादिता, आशा दिखाई देती है इन मिलियंस, लाखों लोगों में। तो ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई कोरोना वायरस जब से हमारे सामने आया तब से लगभग एक साल हो चुका है। ये 12 महीने जो बीते हैं बड़े ही उथल-पुथल में बीते हैं, लेकिन इनका परिणाम ये हुआ है कि आश्वस्त, भविष्य के प्रति आश्वस्त करने वाली एक ऐसी वैक्सीन हमारे पास है जिसमें कि ऐसी संभावनाएं नज़र आ रही हैं कि भाई वह संभावना जो है कई लोगों का जीवन, कि भाई ये जो वैक्सीन है कई लोगों के जीवन को बचा सकती है, और एक उम्मीद जो है, उम्मीद की चमक हमें दिखाई दी है, आशावादिता दिखाई दी है लाखों लोगों में। This is a commendable achievement, तो this is a commendable achievement, तो ये जो अचीव हमने, अचीवमेंट हमने पाया है कि भाई कोरोना वायरस की वैक्सीन हम निर्मित कर पाए हैं, यह बड़ा ही प्रशंसनीय है। कमेंडेबल का मतलब है प्रशंसनीय, सराहनीय। हावेवर, हालांकि, one can not lose sight of, लेकिन हम इस नज़ारे को नहीं खो सकते। One can not, can not lose sight of the fact, कि भाई इस तथ्य को हम अनदेखा नहीं कर सकते, है ना, इस तथ्य को हम अनदेखा नहीं कर सकते। कौन से तथ्य को? That this is a marathon, कि भाई कोरोना वायरस से लड़ने की ये जो रेस है ये एक मैराथन रेस है, यानी कि बहुत लंबी दौड़ है ये, अभी काफ़ी टाइम लगेगा इसमें। आगे देखते हैं।
The optimism of day one has almost no bearing on the days that lie ahead. Lie ahead का मतलब है जो कि आगे है, जो कि आगे रखा हुआ है। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई जो आशावादिता पहले दिन देखने को मिली, कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के पहले दिन जो आशावादिता हमें भारत में देखने को मिली, उसका हैज़ ऑलमोस्ट नो बियरिंग। देखो हैव अ बियरिंग, इसका मतलब क्या होता है? हैव अ बियरिंग का मतलब होता है प्रभावित करना, है ना। हैव अ बियरिंग का मतलब होता है प्रभावित करना किसी चीज़ को, किसी चीज़ से जुड़े होना। तो पहले दिन की आशावादिता जो है आगे आने वाले जो दिन हैं, अभी अभी तो काफ़ी लंबा चलना है ना, काफ़ी लंबा चलेगा अभी तो सफ़र, तो उनका और पहले दिन का कोई लेना देना नहीं है। है the optimism of one day has almost no bearing on, कि भाई इस ये जो है आगे आने वाले दिनों को प्रभावित नहीं करेगा कि भाई आप एक दिन खुश हो लिए, आपने एक दिन आशावादिता दिखा दी तो उससे कोई मतलब नहीं है। अभी तो आगे आने वाले जो दिन हैं उनमें क्या हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा ना, तो काफ़ी कुछ आगे जो है परिस्थितियों पे डिपेंड करेगा। तो यही इसका मतलब हुआ है ना कि हैव ए बियरिंग होने का मतलब होता है किसी चीज़ से रिलेटेड होना। तो एक दिन आपने आशावादिता जो दिखाई है ना, उसका आगे आने वाले दिनों से कोई लेना देना नहीं है। तो अभी मतलब कुल मिला के बहुत ही ज़्यादा संभल संभल के चलने की ज़रूरत है। India's immediate plan is to inoculate, कि भाई भारत का जो तत्काल प्रोग्राम है, भारत का जो प्लान है, भारत की जो योजना है, तत्काल जो योजना है भारत की, वो योजना क्या है? इज टू इनोक्यूलेट। इनोक्यूलेट मतलब टीका लगाना। Three crore front line health workers है ना, फ्रंट लाइन मतलब बिल्कुल अग्रिम मोर्चे में जो खड़े हैं, आगे की पंक्ति में जो खड़े हैं हेल्थ वर्कर्स। कि भाई भारत का पहला प्रयास जो है, भारत का पहला प्लान जो है वो है कि तीन करोड़ हेल्थ वर्कर जो हैं उनको टीका लगाया जाए। एंड लेटर, और बाद में सत्ताईस crore of those most vulnerable. देखो वल्नरेबल का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होना, <clears throat> यानी कि ऐसे लोग जो कि कोरोना वायरस की चपेट में जल्द से जल्द आ सकते हैं, जैसे कि वृद्ध लोग हैं, बच्चे हैं। तो पहले तो इन तीन करोड़ लोगों को जो कि हेल्थ वर्कर्स हैं उनको टीका लगाया जाएगा, भारत का जो प्लान है। इसके बाद में लेटर मतलब बाद में, इसके बाद में सत्ताईस करोड़ लोग जो कि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हैं, कोरोना वायरस की चपेट में जो आसानी से आ सकते हैं, उन सत्ताईस करोड़ लोगों को बाद में कवर किया जाएगा to the disease by July seven, by July, कि भाई ये जो जुलाई आने वाली है ना, आगे आने वाली जो जुलाई है तब तक के लिए, बाय जुलाई का मतलब है कि भाई जुलाई तक का हमारा प्रोग्राम है कि इस बीमारी से बचाने के लिए हम क्या करें, सबसे पहले तीन करोड़ लोग जो कि हेल्थ वर्कर्स हैं उनको टीका लगाया जाए और बाद में सत्ताईस करोड़ लोग ऐसे लोगों को टीका लगाया जाए जो कि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में है, जो कि कोरोना वायरस की चपेट में आ सकते हैं। एज हैज़ बीन अनाउंस्ड, अब देखो ये कोमा लगा के लिखी हुई थी ना बात, India's immediate plan as has been announced, जैसा कि घोषित किया गया है, भारत का तत्काल प्लान जैसा कि घोषित किया गया है वो ये है कि तीन करोड़ लोग हेल्थ वर्कर्स को पहले टीका लगाया जाए और बाद में सत्ताईस करोड़ लोग जो कि कोरोना वायरस की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हालत में उनको टीका लगाया जाए।
A lot is expected to change even before this deadline. तो ये जो जुलाई की डेडलाइन, डेडलाइन का मतलब होता है समय सीमा, तो ये जो जुलाई की समय सीमा हमने निर्धारित की है उस समय सीमा से पहले ही काफ़ी कुछ परिवर्तन आने की उम्मीद है। अ लॉट इज एक्सपेक्टेड कि भाई काफ़ी कुछ उम्मीदें हैं हमें, काफ़ी कुछ एक्सपेक्टेशन है टू चेंज कि भाई काफ़ी कुछ बदल जाएगा इवन बिफोर दिस डेडलाइन, इस डेडलाइन के पहले, इस जुलाई की समय सीमा के पहले। एस्टेब्लिशिंग द एफिकेसी, एस्टेब्लिशिंग का मतलब है निर्धारित करना, एफिकेसी का मतलब है कि भाई एफिकेसी का मतलब होता है प्रभावशीलता, कि भाई जैसे कोई औषधि है ये कितनी प्रभावी है, तो उस प्रभावशीलता को बोलते हैं एफिकेसी। तो establishing the efficacy based on final analysis of phase three trials, कि भाई ये जो ट्रायल का मतलब है परीक्षण, कि भाई कोई भी वैक्सीन होती है उसके परीक्षण किए जाते हैं, है ना, फेज़ वन परीक्षण, फेज़ टू परीक्षण, फेज़ थ्री, फेज़ थ्री परीक्षण। तो फेज़ थ्री जो परीक्षण है इसका फाइनल एनालिसिस क्या होता है कि भाई फाइनल क्या रिजल्ट निकलता है इसका, उसकी प्रभावशीलता को देखना, एस्टेब्लिशिंग द एफिकेसी, कि भाई प्रभावशीलता को स्थापित करना जो कि आधारित हो कि भाई फेज़ थ्री के जो परीक्षण किए जाएंगे इस वैक्सीन के, उसके माध्यम से क्या रिजल्ट निकल के आते हैं, है ना, उस प्रभावशीलता को स्थापित करना। And full licensure may take month, और पूरी तरीके से ये जो वैक्सीन है इसको लाइसेंस प्रदान करना, कि भाई लाइसेंस का मतलब एक तरीके से सार्वजनिक रूप से कंप्लीट जो है व्यक्तियों को अनुमति मिल जाए पूरी तरीके से, तो फुल लाइसेंस्योर मे टेक मंथ, तो इसमें अभी कई मंथ लग सकते हैं, है ना, मे टेक मंथ, कि भाई ऐसी संभावना है कि कोरोना वायरस का जो फेज थ्री परीक्षण है उसका क्या रिजल्ट रहता है, उस रिजल्ट को स्थापित करने में, है ना, उसकी भाई वो यह वैक्सीन फेज थ्री में कितनी प्रभावी साबित होती है, इस बात को सुनिश्चित करने में, और इसका लाइसेंस जो है सभी लोगों को दिया जा सके, इसमें भी काफ़ी महीने लग सकते हैं। टिल देन, तब तक, इट इज़ रैशनल, रैशनल का मतलब है लॉजिकल, तार्किक एंड साइंटिफिक, तो भाई ये लॉजिकल भी है और यह वैज्ञानिक भी है। क्या? On the part of anyone, कि कोई भी व्यक्ति अगर चाहे, on the part of anyone है कि भाई किसी भी व्यक्ति की तरफ से, टू चूज और डिक्लाइन अ वैक्सीन, कि वह चाहे तो वैक्सीन को चूज करे या फिर उसे मना कर दे। चूज का मतलब है चुनना, डिक्लाइन यानी मना कर देना a vaccine on the basis of, on the basis of मतलब इस आधार पर, वेदर कि क्या, द पोटेंशियल रिस्क्स, पोटेंशियल का मतलब है संभावित, रिस्क का मतलब है खतरा, आउटवे, आउटवे का मतलब है से अधिक होना, द बेनिफिट्स। अब इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी व्यक्ति को अगर ऐसा लगता है कि कोरोना वायरस वैक्सीन का संभावित खतरे ज़्यादा हैं और फ़ायदे कम हैं, तो उस व्यक्ति पे डिपेंड करता है कि वह कोरोना वायरस वैक्सीन को लेना चाहता है या उसे मना करना चाहता है। तो यही एडिटोरियल कह रहा है कि भाई जब तक पूरी तरीके से इस वैक्सीन की एफिकेसी साबित नहीं हो जाती तब तक ये बिल्कुल लॉजिकल भी है और ये बिल्कुल साइंटिफिक भी है कि किसी भी व्यक्ति को ये अधिकार होना चाहिए कि वह इस वैक्सीन को चुनना चाहे तो चुने और मना करना चाहे तो मना करे। भाई उस व्यक्ति पे निर्भर होना चाहिए ये बात कि व्यक्ति निर्धारित करे कि भाई इस वैक्सीन से जुड़े हुए खतरे कितने हैं और इस वैक्सीन के जुड़े हुए लाभ कितने हैं। अब जो ज़्यादा नज़र आए, आउटवे का मतलब है कि अगर खतरे ज़्यादा आपको नज़र आते हैं तो आप मना कर सकते हो, आपको फ़ायदे नज़र आते हैं ज़्यादा तो आप जो है उसको स्वीकार कर सकते हो। तो ये मतलब हुआ इसका। गिवन, गिवन का मतलब है ध्यान में रखते हुए, देखते हुए। India's experience with childhood immunisation, ये इम्यूनाइजेशन का मतलब है प्रतिरक्षीकरण, कि भाई ये जो बॉडी को इम्यूनाइज किया जाता है ना, तो गिवन देखते हुए India's experience with childhood immunisation, कि बच्चों में जो टीकाकरण किया जाता है, चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन का मतलब है कि ये छोटे-छोटे बच्चों में जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम अप्लाई किया जाता है, छोटे-छोटे बच्चों में जो टीका लगाया जाता है, उस तो ये जो टीकाकरण प्रोग्राम भारत के रहे हैं इनको ध्यान में रखते हुए, and administering millions of doses, administering वितरित करना है ना, millions of doses in extremely, extremely मतलब का मतलब है एक्सट्रीमली मतलब बहुत ही ज़्यादा, डाइवर्स का मतलब है विविध, जियोग्राफिकल कंडीशंस, कि भाई हम अगर भारत को, अगर हम क्या कहते हैं भारत का रिकॉर्ड अगर हम देखें तो भारत का रिकॉर्ड क्या रहा है, भारत ने जो है काफ़ी बड़े-बड़े चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो होते हैं, बच्चों के टीकाकरण प्रोग्राम जो होते हैं बड़े-बड़े, उनको अंजाम दिया है। और भारत ने क्या किया है, एडमिनिस्ट्रिंग वितरित करना, क्या मिलियंस ऑफ डोजेस, लाखों की संख्या में ये जो वैक्सीन होती है, इनकी डोज होती है, उनको वितरित किया गया है। और कहाँ वितरित किया गया है, बहुत ही ज़्यादा विविध, कि भाई जो भौतिक कंडीशंस होती है ना, कि बहुत ही ज़्यादा विविध है, कि भाई इस क्षेत्र में अलग भौतिक कंडीशन है, उस क्षेत्र में अलग भौतिक कंडीशंस है, तो इन सब कंडीशंस में जो है भारत ने इस वैक्सीन को वितरित किया है। तो देयर इज रीजनेबल confidence, तो इस बात का विश-, आश्वासन है, रीजनेबल मतलब जो एक तरीके से वाजिब, यहाँ पे रीजनेबल का मतलब है वाजिब, कि अगर confidence का मतलब है विश्वास होना, तो इस बात का हमारे पास वाजिब विश्वास है that the country has the executive ability. देखो एग्जीक्यूटिव एबिलिटी का मतलब है किसी भी काम को संपादित करने की आपकी जो क्षमता है। एग्जीक्यूटिव मतलब किसी, एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या होता है कि किसी कार्य को, कार्य, कार्यपालिका या फिर किसी काम को आप अंजाम देने की जो आपकी एबिलिटी है, तो यानी कि भारत के पास वो एबिलिटी है। भारत ने चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के माध्यम से और वैक्सीन्स की डोज को विविध क्षेत्रों में भारत ने डिस्ट्रीब्यूट किया है। उस इन चीज़ों को देखते हुए वाजिब लगता है, है ना, ये confidence आता है कि हाँ भाई भारत के पास जो है, भारत के पास वो एबिलिटी है to scale up. Scale up का मतलब है इंक्रीज करना, टू स्केल अप वैक्सीनेशन, कि भारत ये जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम है इसे और ज़्यादा बढ़ा सकता है ना, इसको स्केल अप कर सकता है। द अप्रूवल का मतलब है मंजूरी देना, सहमति देना, of the vaccine earlier this month. Earlier का मतलब है पूर्व में, दिस मंथ, कि भाई इस मंथ के पूर्व में इस वैक्सीन को सहमति दी गई, अप्रूवल दिया गया, मंजूरी दी गई। तो हैज सीन डिविजन्स, लेकिन मंजूरी देने के पहले हमने डिवीजन, डिवीजन का मतलब होता है मतभेद होना।
Among scientist and doctors, तो कई वैज्ञानिक हैं और कई डॉक्टर हैं, उनमें इस वैक्सीन की मंजूरी को लेकर मतभेद थे कि भाई इस महीने की शुरुआत में जब इस वैक्सीन को अनुमति दी गई कि भाई ठीक है इस वैक्सीन को हम अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इस वैक्सीन को अनुमति देने से पहले हमें क्या देखने को मिला कि विभिन्न वैज्ञानिकों और डॉक्टर्स के बीच में हमें जो है मतभेद देखने को मिले। And doctors themselves on the sagacity, sagacity का मतलब होता है बुद्धिमत्ता, है ना, ऑफ द गवर्नमेंट, कि भाई सरकार जो एक्शन लेने जा रही है, कि भाई सरकार जो एक्शन लेने जा रही थी कि भाई सरकार इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम को अप्लाई करने जा रही थी, तो सरकार क्या वाकई में ये जो सरकार का एक्शन है ये बुद्धिमत्तापूर्ण है या नहीं है, इस बात को लेकर डॉक्टर्स और साइंटिस्ट में मतभेद थे। अब सरकार क्या एक्शन लेने जा रही थी? Promoting both Covishield and Covaxin as being equivalent, कि भाई सरकार जो है इस मंथ के शुरुआत में सरकार ने क्या किया था, सरकार प्रमोट करने जा रही थी, है ना, प्रचार प्रसार करने जा रही थी कोविशील्ड और कोवैक्सीन, दो वैक्सीन है हमारे पास, कोविशील्ड और कोवैक्सीन। इन दोनों वैक्सीन को सरकार क्या करने जा रही थी, ये बताने जा रही थी कि भाई दोनों की दोनों ये इक्विवेलेंट है, यानी कि बराबर है टू वन अनदर, कि भाई एक दूसरे के समान है। कोविशील्ड और कोवैक्सीन के बारे में सरकार ने इस मंथ के शुरुआत में जब ये फैसला लिया, ये प्रमोट करने का फैसला लिया कि भाई कोविशील्ड और कोवैक्सीन जो है दोनों आपस में मतलब कोई अंतर नहीं है, दोनों वैक्सीन में दोनों की दोनों बराबर हैं, लेकिन सरकार ने ये फैसला लिया, ये मंजूरी सरकार ने ली, उसके दौ-, उस दौरान हमें ये देखने को मिला था कि भाई डॉक्टर्स और साइंटिस्ट जो थे उनमें इस बात को लेकर डिविजन्स थे कि भाई ये जो सरकार कर रही है इन दोनों वैक्सीन को जो है बराबर का दर्जा दे रही है सरकार, तो क्या ये बुद्धिमत्तापूर्ण है, इस बात को लेकर वैज्ञानिकों और डॉक्टर्स में मतभेद थे। दे आर नॉट, एडिटोरियल कहता है कि भाई ये जो दोनों की दोनों वैक्सीन है ना, कोविशील्ड और कोवैक्सीन, ये दोनों इक्विवेलेंट नहीं है। Covaxin is being administered as part of a clinical trial. अब देखो एडिटोरियल बताता है कि ये जो कोवैक्सीन है is is being administered, is being administered, इसको वितरित किया जा रहा है as part of a clinical trial, कि भाई चिकित्सकीय परीक्षण के रूप में कोवैक्सीन जो वैक्सीन है इसे चिकित्सकीय परीक्षण के रूप में वितरित किया जा रहा है। And its efficacy is not established, और कोवैक्सीन की प्रभावशीलता अभी स्थापित नहीं हुई है, यानी कि हमारे पास कोवैक्सीन के उतने प्रभावी रिजल्ट, इतने हमारे पास कोवैक्सीन के उतने प्रभावी रिजल्ट नहीं है जितने कि कोविशील्ड के हैं। यानी कि कोविशील्ड को हम कह सकते हैं कि भाई कोविशील्ड जो है वो ज़्यादा प्रभावशाली है बजाय कोवैक्सीन की तुलना में ना, ऐसा कह सकते हैं हम। कोवैक्सीन इज बीइंग एडमिनिस्टर्ड, कि भाई कोवैक्सीन जो है वह वितरित की जा रही है किस रूप में, एज अ क्लिनिकल ट्रायल, एक चिकित्सकीय परीक्षण के रूप में। एंड इट्स एफिकेसी, और कोवैक्सीन की जो प्रभावशीलता इज नॉट एस्टेब्लिश्ड, वह पूरी तरीके से स्थापित नहीं हुई है। All the vaccines on offer in the United States और the United Kingdom have some, देखते हैं एफिकेसी डाटा, कि भाई जो सारी की सारी वैक्सीन है जो कि अमेरिका में या फिर ग्रेट ब्रिटेन में है ना, हैव सम एफिकेसी डाटा, उनमें कुछ हमारे पास ऐसे डाटा हैं एफिकेसी डाटा। एफिकेसी डाटा का मतलब है, एफिकेसी डेटा का मतलब है कि भाई जो वैक्सीन अमेरिका में या ग्रेट ब्रिटेन में काम में ली जा रही है उनकी प्रभावशीलता के आंकड़े हमारे पास हैं। इनसफिशिएंट नॉनदलेस, हालांकि वे जो आंकड़े हमारे पास उपलब्ध हैं वे अपर्याप्त हैं। नॉनदलेस का मतलब यद्यपि, यद्यपि हमारे पास कि भाई अमेरिका और ग्रेट ब्रिटेन में जो वैक्सीन है उनकी प्रभावशीलता के आंकड़े, वह वैक्सीन कितनी प्रभावी है इसके आंकड़े हमारे पास है। हालांकि ये बात और है कि वे आंकड़े जो हैं अपर्याप्त हैं। एंड देयरफॉर, आगे एडिटोरियल बात करता है, and therefore inspire greater confidence, कि भाई जब आपके पास एफिकेसी से संबंधित आंकड़े होते हैं कि भाई कोई ड्रग, कोई औषधि कितनी प्रभावी है, उसके जब आंकड़े आपके पास होते हैं, इंस्पायर का मतलब है प्रेरित करना, ग्रेटर confidence, तो उससे एक confidence आता है आपको, है ना, कि वे आंकड़े जो है confidence जगाते हैं, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। Rather than dismiss concerns, concerns का मतलब है चिंताएं, रादर देन का मतलब है के बजाय, डिसमिस यानी खारिज कर देना, कि भाई विभिन्न लोगों की जो चिंताएं हैं, ये जो वैक्सीन हमारे पास है कोवैक्सीन और कोविशील्ड, इनके बाद इनसे जुड़ी हुई जो चिंताएं लोगों के दिल में हैं उन चिंताओं को खारिज कर देना, as, as rumour mongering. Rumour का मतलब होता है अफवाह, और ये जो शब्द आया ना मोंग, र्यूमर का मतलब तो हो गया अफवाह, और ये जो मॉन्गरिंग है, इस मॉन्गरिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को इनकरेज करना, किसी चीज़ का प्रचार करना, बढ़ावा देना किसी चीज़ को, कि भाई कई लोग जो हैं उनको एक तरीके से लोगों को चिंताएं हैं इन वैक्सीन्स को लेके, तो लोगों की चिंताओं को हम कहें कि अरे ये तो अफवाह है, अफवाहों को एनकरेज किया जा रहा है, अफवाहों को फैलाया जा रहा है, तो इस तरह से कह के हम जो है, या फिर एंड पॉलिटिकली मोटिवेटेड, या फिर हम ये कहें कि भाई वैक्सीन के संबंध में जो भी चिंताएं जताई जा रही हैं यह राजनीति से प्रेरित है, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, या फिर ये कोरी अफवाह है, सिर्फ अफवाहों को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। लोगों की जो चिंताएं हैं इन वैक्सीन से संबंधित, उन चिंताओं को, उन चिंताओं पर ध्यान देने की जरूरत है। The government has to work, has to दिखाया जाता है, हैज़ टू का अपन प्रयोग करते हैं किसी भी चीज़ की अनिवार्यता को दिखाने के लिए कि भाई सरकार के लिए यह अनिवार्य है, the government has to work doubly, कि भाई सरकार को क्या करना है, बिल्कुल डबल काम करना है, डबली हार्ड मतलब दोहरा काम करना है सरकार को। क्या? टू इंश्योर दैट, एक तो सरकार को यह चीज़ सुनिश्चित करनी है that an honest appraisal of, appraisal के साथ में ऑफ प्रीपोजिशन आता है, ध्यान रखना। अप्राइजल का मतलब है मूल्यांकन करना, कि भाई सरकार के पास दोहरे काम है कि सरकार ईमानदार, ईमानदारी पूर्ण तरीके से जो है इस बात का मूल्यांकन करे। किस बात का मूल्यांकन करे? ऑफ द वैक्सीन्स प्रोवेस, कि भाई जो वैक्सीन है इसकी जो एबिलिटी है उसमें कितनी दम है, is rapidly disseminated, is रैपिडली, रैपिडली यानी शीघ्रता से, डिसेमिनेट का मतलब है प्रसार करना, कि भाई सरकार के पास दोहरी जिम्मेदारी है कि सरकार इस बात को सुनिश्चित करे कि ये जो वैक्सीन है इसका ठीक तरह से मूल्यांकन किया जाए, कि ये जो वैक्सीन है इसकी प्रोवेस, इसकी एबिलिटी जो है, है ना, उसका ठीक तरह से मूल्यांकन करने के बाद में इसको जो है बहुत ही शीघ्रता के साथ प्रसारित किया जाए। एक तो आप पहले जांचो, मतलब सरकार का काम है कि सरकार स्वयं अपने स्तर पे इस वैक्सीन की एबिलिटी को जांचे और जांचने के बाद में क्या करे, रैपिडली शीघ्रता के साथ लोगों में जो है इसका प्रचार प्रसार करे कि नहीं भाई हाँ हमने इस वैक्सीन को जांच लिया है और ये वैक्सीन ठीक है, तो लोगों में जो है confidence आए। आगे देखते हैं, those lining up, यानी कि वे व्यक्ति जो कि खड़े हुए हैं, लाइनिंग अप का मतलब है जो कि खड़े हुए हैं, for shots are adults, shot का मतलब है इस कोरोना वायरस का जो डोज जो लेने वाले हैं, आर एडल्ट्स, आर एडल्ट, कि भाई ज़्यादातर व्यक्ति जो कि कोरोना वायरस की वैक्सीन को ले रहे हैं, जो कि लाइन में खड़े हुए हैं, जिनको वैक्सीन लगाई जा रही है, उनमें से ज़्यादा लोग जो हैं वे वयस्क हैं, कोई बच्चे नहीं हैं वे। And a significant fraction, fraction का मतलब है तबका, है ना, तबका का मतलब एक समूह, and a significant fraction of them far more, far, far more का मतलब है कहीं ज़्यादा मेडिकली लिटरेट, यानी कि कोरोना वायरस की वैक्सीन जिन लोगों को हम दे रहे हैं उनमें से ज़्यादातर एडल्ट्स हैं, ज़्यादातर वयस्क लोग हैं, और उन लोगों में भी ज़्यादातर ग्रुप जो है, है ना, ज़्यादातर लोग जो है ना, सिग्निफिकेंट मतलब काफ़ी हद तक जो लोग हैं वे मेडिकली शिक्षित हैं, है ना भाई, अगर हम चिकित्सकीय रूप से वे इत-, इतने तो जागरूक हैं, इतने तो शिक्षित हैं देन द एवरेज इंडियन, कि भाई एक एवरेज इंडियन की अगर हम बात करें तो एवरेज इंडियन से ज़्यादा शिक्षित हैं वे लोग जो कि वर्तमान में कोरोना वायरस की वैक्सीन को प्राप्त कर रहे हैं, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। And all arms of government, यहाँ पे आर्म्स का मतलब है ब्रांचेस, कि भाई सरकार की जो भी ब्रांचेस है मस्ट ट्रीट देम सो, उन्हें उनके साथ वैसा ही बर्ताव करना चाहिए। कुल मिला के सरकार को इस बात को समझना चाहिए कि जिन लोगों को हम सबसे पहले कोरोना वायरस की वैक्सीन दे रहे हैं वे चिकित्सकीय दृष्टि से आम लोगों से ज़्यादा शिक्षित हैं, तो अगर उन लोगों के मन में किसी तरह का कोई डाउट है तो उस डाउट को सॉल्व करने की कोशिश सरकार को करनी चाहिए। ये एडिटोरियल कहना चाह रहे हैं ना। Those lining up for shots are adult, कि जो लोग कोरोना वायरस की वैक्सीन को लेने के लिए खड़े हुए हैं वे वयस्क हैं और उनमें से ज़्यादातर लोग जो हैं वे कहीं ज़्यादा शिक्षित हैं चिकित्सकीय दृष्टि से एक सामान्य भारतीय की बजाय। तो सरकार की जो सारी की सारी ब्रांचेस हैं उनको उसी तरह से ट्रीट करना चाहिए, यानी कि सरकार को ये मान के चलना चाहिए कि भाई हम जो है शिक्षित लोगों को जो है ये वैक्सीन दे रहे हैं, तो इनमें यही मान के सरकार, सरकार को ऐसा नहीं समझना चाहिए कि अरे ये तो एवरेज इंडियन है, इनको क्या पता क्या नहीं पता है ना, तो उसी तरह से सरकार को उनको ट्रीट करना चाहिए। इट इज़ देयर एक्सपीरियंस, तो वर्तमान में जिन लोगों को कोरोना वायरस की वैक्सीन दी जा रही है उनका क्या अनुभव रहता है, है ना, उनका क्या अनुभव रहता है, इस बात पे काफ़ी कुछ आगे चीज़ें डिपेंड करेगी। It is their experience that will percolate. देखो इस परकोलेट का मतलब क्या होता है, जैसे परकोलेट का मतलब होता है धीरे धीरे रिसना, जैसे आपकी छत के ऊपर पानी भर जाए फिर धीरे धीरे रिसते हुए नीचे आ जाए, है ना, इसको बोलते हैं परकोलेट। दूसरा परकोलेट का मतलब होता है धीरे धीरे फैलना, जैसे सूचना, सूचना का धीरे धीरे फैलना। तो एडिटोरियल कहता है कि शुरुआत में जिन लोगों को हम कोरोना वायरस की वैक्सीन लगा रहे हैं, और किन, किनको लगा रहे हैं हम शुरुआत में वैक्सीन, हेल्थ केयर वर्कर्स को, है ना, हेल्थ केयर वर्कर्स को लगा रहे हैं। तो एक हेल्थ केयर वर्कर जो है वह आम आदमी की बजाय थोड़ी ज़्यादा समझ रखता है चिकित्सकीय दृष्टि से। अब ये जो वैक्सीन इन लोगों को हम लगा रहे हैं, इनका क्या अनुभव रहता है? अगर ये कहते हैं कि नहीं भाई कोरोना वायरस वैक्सीन जो है बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित है और इसका बेनिफिट है, तो आम आदमी जो है उनमें भी confidence आएगा और यह प्रक्रिया कोरोना वायरस वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है ये रफ्तार पकड़ेगी। तो it is their experience that will percolate. तो यह इन लोगों का जो अनुभव होगा, यानी कि ये जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं जिनको कोरोना वायरस वैक्सीन दी जा रही है, उनका जो अनुभव होगा ये धीरे धीरे फैलेगा, है ना। परकोलेट यानी टू स्प्रेड स्लोली, धीरे धीरे फैलना, सूचना का धीरे धीरे फैलना। एंड इन्फ्लुएंस अडॉप्शन, अडॉप्शन का मतलब है अपनाना, of the vaccines among the larger population, कि भाई जो ज़्यादातर जो हमारी जनसंख्या है ना, कि इट इज़ देयर एक्सपीरियंस, कि भाई ये इट इज़ देयर एक्सपीरियंस कि भाई ये जो ज़्यादातर लोग हैं इन, कि भाई ज़्यादातर लोग जो हैं इस कोरोना वायरस वैक्सीन को कब अपनाएंगे, अमंग मतलब ज़्यादा कई लोगों के बीच में ना, कि भाई ज़्यादा लोगों के बीच में इस कोरोना वायरस वैक्सीन को अपनाया जाएगा। कब अपनाया जाएगा? ज़्यादातर लोग जो है प्रभावित होंगे। किस चीज़ से प्रभावित होंगे? कि जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं जिनको कोरोना वायरस वैक्सीन लगाई जा रही है उनका क्या अनुभव रहता है, तो उनका अनुभव ही धीरे-धीरे सूचना के रूप में फैलेगा और ज़्यादातर जो जनसंख्या है उसमें confidence बढ़ेगा।